हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे official YouTube channel SK jobs Gyan में। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं indian army rally 2021 की। तो दोस्तों ये जो 2021 की रैली है ये त्रिपुरा की आर्मी रैली है। तो दोस्तों इसमें जो आपकी वैकेंसीज हैं वो है ARO Silchar की। तो दोस्तों इसके जो रजिस्ट्रेशन है वो 7 दिसंबर से शुरू हो गए हैं और इसकी जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो भी जारी कर दी गई है। तो दोस्तों आगे हम आपको वीडियो में इसके बारे में पूरी जानकारी देंगे। तो दोस्तों अगर आपने हमारे official YouTube channel SK jobs Gyan को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को दबाएं ताकि आने वाली सभी नोटिफिकेशंस के बारे में आपको पता चल सके। तो दोस्तों अब बात करते हैं रैली की, जो उसमें आपकी कैटेगरीज हैं। तो दोस्तों इसमें जो आपकी सबसे फर्स्ट कैटेगरी है वो है सोल्जर जनरल ड्यूटी की, जो कि ऑल आर्म्स के लिए है। तो दोस्तों इसमें जो आपकी एज लिमिट दी गई है वो साढ़े सतारह से इक्कीस साल तक दी गई है और ये बोर्न होने चाहिए एक अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में। तो दोस्तों इसमें जो आपकी हाइट है वो 160 मिनिमम है। तो दोस्तों इसके बाद जो आपकी चेस्ट है वो आपकी 77 सेंटीमीटर होनी चाहिए। तो, तो दोस्तों इसके लिए जो आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो टेंथ पास होनी चाहिए। तो दोस्तों इसके बाद जो इसमें सेकंड है वो है आपकी सोल्जर टेक्निकल की। तो दोस्तों इसमें जो आपकी एज लिमिट है वो है साढ़े सतारह से तेईस साल तक। तो दोस्तों इसमें जो आपकी एज है वो एक अक्टूबर उन्नीस सौ सतानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में होनी चाहिए। तो दोस्तों इसमें जो आपकी हाइट है वो एक सौ सतवंजा सेंटीमीटर मांगी गई है और जो आपकी चेस्ट है वो सतहत्तर सेंटीमीटर होनी चाहिए। तो दोस्तों इसके लिए जो आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है वो है tenth plus two physics chemistry math में आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। तो दोस्तों इसके बाद जो इसमें आपकी थर्ड है वो है soldier clerk store keeper technical की। तो दोस्तों इसमें जो आपकी एज लिमिट है वो साढ़े सतारह साल से तेईस साल तक दी गई है और जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो एक अक्टूबर उन्नीस सौ सतानवे से एक अप्रैल 2003 तक होनी चाहिए। तो दोस्तों इसमें जो आपकी हाइट है वो 160 सेंटीमीटर होनी चाहिए और जो आपकी इसमें चेस्ट है वो सतहत्तर सेंटीमीटर होनी चाहिए। तो दोस्तों इसके बाद इसमें जो आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है उसमें आपको टेंथ प्लस टू पास चाहिए, कॉमर्स आर्ट साइंस तीनों में आपके साठ परसेंट से प्लस मार्क्स होने चाहिए। तो दोस्तों इसके बाद जो इसमें नेक्स्ट है वो है सोल्जर ट्रेड्समैन की। तो दोस्तों इसके लिए आपको जो है टेंथ क्लास पास होनी चाहिए। तो दोस्तों इसके लिए जो आपकी एज लिमिट है वो साढ़े सतारह साल से तेईस साल तक होनी चाहिए और जो इसमें आपका डेट ऑफ बर्थ है वो एक अक्टूबर उन्नीस सौ सतानवे से एक अप्रैल 2003 तक होनी चाहिए। तो दोस्तों इसमें जो आपकी हाइट है वो 160 सेंटीमीटर है और चेस्ट इसमें सत्तर सेंटीमीटर मांगी गई है। तो दोस्तों इसके लिए जो आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो क्लास टेंथ होनी चाहिए सिंपल पास में।
तो दोस्तों इसके बाद बात करते हैं इसकी जो नेक्स्ट है soldier tradesman all arms eighth pass वालों के लिए। तो दोस्तों आठवीं पास वाले भी इसे अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों उनकी एज जो है साढ़े सतारह साल से तेईस साल तक होनी चाहिए और इसके लिए आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो एक अक्टूबर उन्नीस सौ सतानवे से एक अप्रैल 2003 तक होनी चाहिए। तो दोस्तों इसमें जो आपकी हाइट है वो 160 सेंटीमीटर होनी चाहिए और आपकी इसमें चेस्ट सत्तर सेंटीमीटर होनी चाहिए। तो दोस्तों इसके लिए आपको एट्थ पास होना चाहिए। तो दोस्तों इसके बाद आगे आपको इसमें इसके स्पेशल फिजिकल स्टैंडर्ड्स के बारे में बताया गया है, तो आप इसे दोस्तों डाउनलोड कर अच्छी तरह पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों इसके बाद इसमें आपका फिजिकल फिटनेस टेस्ट है, इसमें आपका 1.6 किलोमीटर रनिंग होगी और आपके जो इसमें पुलअप्स हैं वो इसमें आपको बताए गए हैं और जो आपका डिच है वो नाइन फीट होनी चाहिए और जिग जैग बैलेंस भी इसमें आपको मांगा गया है। तो दोस्तों ये आप सब इसे अच्छी तरह पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों इसके बाद इसमें आगे आपको मेडिकल टेस्ट के बारे में भी बताया गया है। तो दोस्तों इसके बाद इसमें आपको जो आपका written test through common entrance exam होगा सीईई, उसके बारे में इसमें आपको बताया गया है। तो, तो दोस्तों अब बात करते हैं इसकी इंपॉर्टेंट डेट्स की। तो इसकी रजिस्ट्रेशन सात दिसंबर 2020 से शुरू हो चुकी है और ये आपकी पाँच जनवरी 2021 तक चलेगी। तो दोस्तों जो आपके इसमें एडमिट कार्ड हैं वो आपको ईमेल के थ्रू 6 जनवरी 2021 से 8 जनवरी 2021 तक आपके पास आ जाएंगे। तो दोस्तों इसके बारे में और जानकारी लेने के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर इसके बारे में बाकी जानकारी ले सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे चैनल sk jobs gyan को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल के आइकन को दबाएं ताकि आने वाली सभी नोटिफिकेशंस के बारे में आपको पता चलता रहे। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।